नमस्कार सत्स्रियकाल आदाब जै जनेंदर जै भीम हालेलुईया असलाव अलेकुम जैहिन वन्दे मातरम सुस्वागतम खुशामदीद याने कि जितने भी संबोधन हो सकते हैं शुब कामनाए हो सकती हैं शुब लक्षण हो सकते हैं आपके और मेरे मिलन के उन सब को लेकर मैं हाजिर हूँ सरखम है तेग अबरू है दिलबर के सामने और सर जुका रहा हूँ आप सब के सामने जो मेरे फैन है इस प्रोग्राम को चाहते हैं जिसका नाम है सुहाना सफर विथ अनुकपूर फर्स स्टोरी कौन थी वो चाइल्ड स्टार जिसने तीन बार अटेंप्ट किया वेल अफ डेथ में छलांग लगाने का दूसरी कहानी एक सीनियर सिटिजन को घुसा क्यों आया शाम बैनेगल को जब उन्होंने देखा हमारे रेगुलर सेगमेंट्स में फिर तेरी कहानी याद आई रिपीट वैल्यू उसके बाद एक कहानी और अन्त में हमारे श्रोता एएस चाहर के सवाल का जवाब आज से सतर साल पहले मुंबई के खार डांडा में एक कुवा हुआ करता था वैल और उसके दो ही उपयोग थे दो तरहा से लोग यूज किया करते थे जब कभी पानी की किल्लत होती तो लोग साफ सफाई के लिए उसका पानी इस्तमाल करते थे या फिर किसी को अपनी लाइफ का दियेंड करना होता था तो वो उस कुवे में छलांग मार देता था या देती थी इस वज़ा से उस कुवे को लोग वेल अफ डेत के नाम से भी पुकारने लगे थे ये चाइल्ड आर्टिस्ट बेबी नाज उस कुवे के करीब ही रहा करती थी नाज के माबाप फिल्मों में काम करते थे स्टार बनने की तमन्ना चाहत थी लेकिन छोटे मोटे रोल तलक ब के बाद नाज के माबाप को घर चलाने का रास्ता मिल गया नाज ने फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया लगातार और इस तरह से नाज ने घरवालों का पेट भरने के लिए एक रोजगार आमद तलाश कर ही लिया मगर इसमें बहुत कुछ खो गया खो गया बच्पन वो खेल खिलोने ना सहेलिया ना कोई संगी सा थी बस दिन भर बड़ी बड़ी लाइट्स के सामने जुलस्ती पसीने में नहा जाती और उसी हालत में रात को घर आकर सो जाती माबाप उसकी कमाई पे आश कर रहे थे मरगम सल्म और बिर्यानी का जायका ले रहे थे मगर नाज के हिस्से में आता था आधा ग्लास दूद और सूखी ब्रेड के चंद टुकडे उसकी फिकर करने वाला कोई नहीं था और फिल्म आई बूट पॉलिश जिसके बाद नाज हो गई स्टार कान फिल्म फेस्टिवल में अवार्ड जीतने वाली इंडिया की पहली आर्टिस्ट बेबी नाजी थी उस वक्त उसकी उमर दस साल की रही होगी स्कूल जाना चाहती थी, खेलना चाहती थी, जिन्दगी और बच्पन कलुट फटाना चाहती थी, बच्चों की जिन्दगी जीना चाहती थी मगर ये सब खुशियां उसके नसीब में नहीं थी उसके भाग्य में लिखा था काम, काम और काम बारा साल की होते होते इस काम की जिंदगी से बेबी नाज उकता गई और वेल अफ डेथ में छलांग लगाने निकल पड़ी लेकिन नियती को ये सुकार नहीं था वो छलांग लगाने वाली ही थी कि अचानक उसके घर में काम करने वाली बाई आ गई और उसने बेबी नाज को बचा लिया उसके बाद भी नाज ने तीन बार कोशिश की लेकिन हर बार नियती ने किसी न किसी तरह से बचा लिया वो कहते हैं न, कि जब तेरी आई होगी, उस वक्त तुझे कोई नहीं बचा सकता, और जब तेरी आई नहीं है, उस वक्त दुनिया का कोई तुझे मार नहीं सकता है. आप सोचिए, तीन बार खुदकुशी करने की कोशिश की इस छोटी सी बच्ची ने, बारा साल की बच्ची की क्या मनोदशा होगी, क्या दर्द से गुजर रही होगी, कितनी आहत होगी वो, खैर जब उसने रिलाइस किया कि कई कोशिशों के बाद भी मौत नहीं आनी है, तो हाइस्ट पेड चाइल्ड आर्टिस्ट बन गई, नाज की जिंदगी में सुकून आया 1965 के बाद, जब उसने अभिनेता सुभिराज के साथ घर बसाया, और उनके दो बच्चों की मा बनी, एक दिन शाम बैनेगल अंधेरी के वेस्टन हाइवे पर खड़े थे, टैक्सी पक कड़े हुँ उनके पास से गुजरे, बुजर्ग ने गौर से शाम बैनेगल को देखा, और पलट गए, वापस आये, रुख गए, पता नहीं क्यों घुस्ते में थे, चाता बंद किया, ये सब हरकत देखकर शाम बैनेगल की समझ में आया नहीं कि माजरा क्या है, उस आदम क्या हो गया, कौन सी गलती कर दी, क्या हुआ सर, जनाब बताएं तो सही, तो उस सीनियर सिटिजर ने घुस्से में जवाब दिया, तुमने एक फिल्म अलाई है न, निशान्त, उस फिल्म को मैं देखने गया था, और तब से उस फिल्म को मैं अपने दिल से निकाल नहीं प पड़े रह गए, शाम बैनेगल कुछ समझ में नहीं आ रहा था, कि इस बुजर्ग ने उनकी तारीफ की या शिकायत की, पसीना ज़रूर आ गया था, इन बुढ़ी हड्डियों का गुस्सा देख, हलो, कौन बोल रहा है सर, मैं मनमोहन सिंग विर्क बोल रहा हूं, जलंद नहीं हमारी है, नहीं जी, तानभाग साड़े है कि तुझी साड़े नाल गाल कर रहे हो, कमाल कर रहे है विर्क साब, श्री दरस बॉंबईदा की याल चाले, मुंबईदा बस बूदी-बूदी घटाएं आती हैं, मुतरदबों की हवाईं आती हैं, किसके गेसू खुले है सावन में मेहकी मेहकी हवाईं आती हैं, क्या बात है, शानू जी, एक मेरे दरस लिए लिजे प्लीजियें इर्शाद हवाओं पे लिख दू, हवाओं के नाम, वाववाओं ये किस के लिए है, ये है किस के नाम, इन अन्जान परदेशियों का सभादा है बहुत अच्छा गाया विर्क साब आपने जलंधर वाले जलंधर वालों के साथ साथ विर्क साब की आवाज को पूरे देश ने सुना होगा आप जानते 92.7 बिग एफिम हमारी कंट्री का वन अब दे टॉप मुस्ट रेडियो चैनल है जब अभय दियोल को फिल्म्स में लॉंच करने का वक्त आया तो बड़े भाई सनी दियोल ने डिरेक्टर के लिए एक नए व्यक्ति को ब्रेक देने का सोचा इस आदमी का नाम था इम्तियाज अली फिल्म थी सोचाना था यह जब फिल्म बन रही थी तब इसी दोरान दियोल फैमिली और इम्तियाज अली में अच्छे संबंध बन गए बातों बातों में इसी दोरान इम्तियाज ने बॉबी को अपनी अगली फिल्म की स्क्रिप्ट भी सुनाई बॉबी को बहुत पसंद आई इम्तियाज ने कहा ये फिल्म मैं आपको लेकर बनाना चाहता हूँ बॉबी तो वैसे ही इंप्रेस था तुरंत हा कर दी बॉबी खुश सारी बात बड़े भाईया सनी दियोल के सामने पक्की हो गई और फिल्म का टाइटल भी रख दिया गया गीत बॉबी ने इस फिल्म को प्रिड्यूस करने के लिए इम्तियाज की मुलाकात अश्ट विनायक प्रड़क्शन हाउस से करवाई सारा पिचिन कर दिया और बॉबी के रेक्मेंडेशन पर ही इम्तियाज ने करीना कपूर को इस फिल्म के लिए साइन भी करवा दिया इनिशेली महसूस किया कि शायद बहुत मसरूफ हो गया होगा लेकिन ऐसा नहीं था जटका तब लगा जब अचानक फिल्म के बनने की खबर आई बॉबी और पूरा दियोल परिवार चौक गया असमंजस में था क्योंकि इम्तियाज ने इसी तथा कतित फिल्म को लेकर याद tentatively सारा का सारा decide हो गया था इस फिल्म का नाम भी गीत से बदल कर रख दिया गया एक नया नाम और इम्तियाज अली ने बॉबी की जगा शाहित कपूर को हीरो ले लिया और फिल्म का नाम रख दिया जब वी मेट इस घटना से सनी दियोल और पूरा परिवार इतने इतने दुखी हुए ये दुख और ये नाराजगी आज तक इम्तियाज अली से है। रिस्क नहीं लेना पड़ेगा। कहानी सुनकर फिल्म का नाम रखा बहारों के सपने। अब सवाल उठा हीरो कौन होगा। तो नजर पड़ गई काम की तलाश में भटक रहे नए नए हीरो पर जिसके पास डेट भी थी। डेट ही डेट थी। नाम था राजेश खन्ना। का नाम एजे हीरो सुना तो वो घबरा गई। कहां स्टार आशा पारेक और कहां ये नए राजेश खन्ना। मन में अजीब और गरीब सवाल उठने लगे कि इस नए नए लड़के की हीरोईन कैसे बनू। मार्केट में वैल्यू में प्राइज में फर्क पड़ इनों आशा पारेक तक्रीबन तीन लाख प्रती फिल्म चार्ज किया करती थी। तबके तीन लाख भाई ये हो सकता है आज के तीस करोड भी हो जाएं। नासिर हुसेन ने आशा पारेक को समझाया देखो लड़का बहुत अच्छा है टैलेंटेड है और एक कॉंटेस्ट म हजारों में से चुनकर आया है यू समझो लाकों में एक है बहुत कोशिश की नासिर हुसेन ने लेकिन आशा पारेक राजिश खन्ना के साथ काम करने को तैयार नहीं हुई बस इस पर नासिर हुसेन भी जित पर अड़ गए कहले लगे हीरो होगा तो ये नया लड़का और अच्छी नहीं जली लेकिन इसके कुछ समय पस्चात बाजी पलट गई राजिश खन्ना हो गए सुपर स्टार अब राजिश आगे आगे और आशा पीछे पीछे आशा पारेक ने राजिश खन्ना के साथ तीन और फिल्में की कटी पतंग आनमिलो सजना तथा धर्म औ और कानून समय बदलते देर नहीं लगती है दोस्तों हिसार हर्याना के एस चाहर ने पूछा है कि क्या अभिन스타 एक्टर राजकुमार की बेटी भी फिल्मों में आई है तो उततर है जी हाँ चाहर صاحب राजकुमार की बेटी भी फिल्मों में आई है उनका नाम है वास्तवि एक और फिल्म आई दिल भी क्या चीज है लेकिन वास्तविक्ता का करियर नहीं चला नया नाम रखा उन्होंने रानी राजकुमार और उसके बाद नजर आई इकबाल दुर्रानी के एक फिल्म में जिसका टाइडल था मिट्टी उसके बाद वो अपने प्रफेशनल करियर में जादा आगे नहीं बढ़ पाई मुझे उम्मीद है कि हर्याना के जितने लोग सुन रहे होंगे खासकर हिसार के एस चाहर ने ये सवाल पूछा था उत्तर से वो संतुष्ट होंगे महरबान दोस्तों आज के लिए इतना ही आग्या दीजे मुझे फिर भेंट होगी उस कार प्रेक्रम में जिसका नाम है सुहाना सफर विदन्नु कपूर जैहिंद बंदेमा